Hello friends, welcome back to our YouTube channel Vidya Mahasagar. आज हम पढ़ेंगे सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स Part-2, कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो इस चैप्टर के हैं, जो आपके डेली लाइफ से रिलेटेड हैं। कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे टॉपिक्स हैं उनको आज हम पढ़ेंगे। तो अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको वीडियो की पीडीएफ नोट्स मिलते रहें। और आप हमारे Playlist भी जाकर देख सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ताकि आपको पुरानी सारी वीडियो जितनी भी बनाई है हमने वो सभी आपको देखने को मिल जाए। तो तब तक के लिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। कल का जो लास्ट था कि हमने पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो पॉजिटिव चार्ज के यानी कि होल्स होते हैं वो किस तरीके से मतलब मूवमेंट करते हैं और किस टाइप से क्रिएट होते हैं। अब हम करेंगे generation and recombination of carrier, ठीक है। अब रिकॉम्बिनेशन, उनका कॉम्बिनेशन के बारे में हम बात करेंगे। पहला है the electrons and holes will be produced in pairs. अब जो इलेक्ट्रॉन है और होल है वो पेयर यानी कि जोड़ों में बनते हैं, ठीक है, हम समझ गए। The free electrons and holes will move within the crystal lattice in an irregular irregular manner. और जो फ्री इलेक्ट्रॉन और होल हैं वो क्रिस्टल लैटिस के अंदर मूव करते रहते हैं इरेगुलर मैनर में, ठीक है। There is always a chance that an electron which is free will be meeting with a hole, ठीक है। अब कह रहे हैं कि ये एक चांस ऐसा है कि जो इलेक्ट्रॉन है, एक ऐसा इलेक्ट्रॉन जो फ्री है वो क्या करेगा, एक होल से क्या करेगा, मिल जाएगा in such a random motion, किसी भी रैंडम मोशन में। If a free electron encounter a hole, यानी कि अगर फ्री इलेक्ट्रॉन जो है वो होल के साथ एनकाउंटर करता है यानी कि आपस में आता है, they will recombine for establishing the covalent bond. जब वो आपस में मिलते हैं तो वो एक कोवेलेंट बॉन्ड साथ में बनाएँगे। Both the free electron and hole will be destroyed in the process of recombination caused in the emission of energy as heat. अब जो जब फ्री इलेक्ट्रॉन और होल आपस में मिल जाएँगे तो वो बिल्कुल खत्म हो जाएँगे और उनकी वजह से क्या होगा, एमिशन ऑफ एनर्जी होगी जो हीट के फॉर्म में होगी। The energy produced thereby may in turn will get reabsorbed by another electron for breaking its covalent bond. अब जो एनर्जी इन लोगों ने वो करी, एमिट करी, फिर यही एनर्जी को दूसरा इलेक्ट्रॉन री एब्जॉर्ब करेगा ताकि इनके जो कोवेलेंट बॉन्ड बनाया है उसको तोड़ दे। In this manner a new electron hole pair will generated. अब जैसे ही इसने एक और कोवेलेंट बॉन्ड तोड़ा और एक नया इलेक्ट्रॉन और होल पेयर जनरेट हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन अलग और होल जो पॉजिटिव चार्ज वाला होता है। अगला है hence the method of splitting of covalent bond and recombination of electron and hole will be taking place simultaneously. अब यानी कि जो स्प्लिटिंग की मेथड है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन और होल कॉम्बिनेशन हुए, फिर उनकी एनर्जी दूसरे ने एब्जॉर्ब करी, फिर उसकी एनर्जी ने उनको एब्जॉर्ब करके उनको दोबारा से तोड़ दिया, यानी कि जो कंटिन्यूस स्प्लिटिंग है, यानी कि लगातार जो स्प्लिटिंग हो रही है और लगातार जो इलेक्ट्रॉन और होल पेयर बन रहे हैं। If the temperature will be will be increase, अगर टेम्परेचर को बढ़ा दिया जाए, the rate of generation of electron and hole will be enhanced. जो रेट ऑफ जनरेशन है इलेक्ट्रॉन और होल्स का वो बढ़ जाएगा, ठीक है। This is this is turn increases, फिर यहाँ पर क्या बढ़ता है, the density of electron and hole will get increase. अब जैसे जैसे टूटते रहेंगे तो इलेक्ट्रॉन और होल की डेंसिटी बढ़ जाएगी। Because of this the conductivity of semiconductor will be increase और रेसिस्टिविटी डिक्रीज। अब जैसे जैसे उनकी कोवेलेंट बॉन्ड तोड़ेंगे तो इलेक्ट्रॉन और होल्स बढ़ेंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा मूव करने लग जाएंगे, जिसकी वजह से सेमी की कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, जबकि उसकी रेसिस्टिविटी जो ज़्यादा होती है कंडक्टर से वो रेसिस्टिविटी घट जाएगी, ठीक है। This will be the reason that semiconductor is having negative temperature coefficient of resistance. यही वो रीजन है जिसके पास जो रेजिस्टेंस का नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट होता है। अब हमारे पास प्योर और INTRINSIC SEMICONDUCTOR एंड इम्प्योर और EXTRINSIC SEMICONDUCTORS होते हैं। सेमीकंडक्टर भी दो टाइप के होते हैं, प्योर और INTRINSIC, और दूसरे होते हैं इम्प्योर और EXTRINSIC। अभी क्या होते हैं इनको भी पढ़ लेते हैं। INTRINSIC SEMICONDUCTOR can be defined as semiconductor in which electrons and holes are solely absorbed by thermal excitation or the semiconductor in extremely pure form. इसको हम कहते हैं प्योर और EXTRINSIC। INTRINSIC SEMICONDUCTOR इस टाइप के सेमीकंडक्टर होते हैं जिसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं और होल्स हैं वो थर्मल एक्साइटेशन के द्वारा सेमीकंडक्टर में ही क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, यानी कि बिल्कुल प्योर फॉर्म में होते हैं, ना इन्हें किसी भी एक्सटर्नल हेल्प की जरूरत होती है, ये सिर्फ अपने प्योर फॉर्म में होते हैं। जो मेटल पहले था वही मेटल लास्ट में भी बनता है, ठीक है, यानी कि ये होते हैं प्योर और INTRINSIC SEMICONDUCTOR। अब दो जो EXTRINSIC और इम्प्योर क्या होते हैं, the number of free electron will be always equal to the number of holes in INTRINSIC SEMICONDUCTOR। INTRINSIC में तो क्या होते हैं, सारे सेम ही रहते हैं, लेकिन EXTRINSIC में रहते हैं कि जो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हमको ऐड करना पड़ता है बाहर से ताकि वो कंडक्ट कर सके, ठीक है। इम्प्योर साथ बात है प्योर और इम्प्योर। प्योर वो होंगे जिसमें कोई भी दूसरा मॉलिक्यूल ना जुड़ा हो, इम्प्योर यानी कि जिसमें हम बाहर से कोई मॉलिक्यूल मिला रहे होंगे, ठीक। अब देखो INTRINSIC SEMICONDUCTOR आपने पढ़ दिया, अब आ गया EXTRINSIC SEMICONDUCTOR। The electrical conductivity, सबसे एक चीज और, INTRINSIC SEMICONDUCTOR की डेफिनेशन बहुत छोटी है और वो कंडक्ट भी कम करती है। ऐसे सेमीकंडक्टर जो बिल्कुल प्योर होते हैं जिसमें कोई भी बाहर से कोई भी इंप्योरिटी ऐड नहीं की होती है, उसे हम प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं, या आप डेफिनाइन कर सकते हो। अब EXTRINSIC SEMICONDUCTOR क्या है, the electrical conductivity of INTRINSIC SEMICONDUCTOR will be enhanced by the addition of some impurity in the method of crystallization. यानी कि कहने की जो कंडक्टिविटी है INTRINSIC SEMICONDUCTOR की, उसको बढ़ाया जा सकता है जब हम उसमें कुछ इंप्योरिटी ऐड करें मेथड ऑफ क्रिस्टलाइजेशन की वजह से, मदद से। The added impurity will be very small of the order of one atom per million, यानी कि जो इंप्योरिटी हम ऐड कर रहे होंगे ना वो बहुत ही छोटी होगी, ठीक है, सेमीकंडक्टर के लिए के अकॉर्डिंग वो बहुत ही छोटी होगी, लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे उसको मिलाएँगे प्योर सेमीकंडक्टर में। This kind of semiconductor can be referred as impurity और EXTRINSIC SEMICONDUCTOR। इस टाइप के सेमीकंडक्टर को आप इम्प्योर और EXTRINSIC SEMICONDUCTOR कहते हो, जो मैंने अभी आपको बताया था। The method of infusing impurity to a semiconductor can be defined as doping. अब इसको हम डोपिंग, इस प्रोसेस को हम डोपिंग कहते हैं कि कोई भी एक इंप्योरिटी को तुम सेमीकंडक्टर में ऐड कर रहे हो उसे हम डोपिंग कहते हैं, ठीक है, ये होती है doping. The doping material will be either pentavalent atom such as bismuth, antimony, arsenic, phosphorus which are having five valence electron और trivalent electron such as gallium, indium, aluminium, boron which are having three valence electron. अभी कहना है कि जो डोपिंग मटेरियल है या तो वो पेंटावेलेंट हो जिसमें बिस्मथ, एंटीमनी, आर्सेनिक आते हैं, या तो फिर वो जिसके पास फाइव वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं पेंटावेलेंट वो हो, या तो फिर ट्राइवेलेंट हो जिसमें तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं जैसे Gallium, indium, aluminium, boron etcetera ठीक है? The pentavalent doping atom can be referred as donor atom जो पेंटावेलेंट होते हैं, उसमें पाँच होते हैं लास्ट में तो वो एक डोनेट कर देता है, इसलिए हम उनको डोनर एटम कहते हैं। जबकि it is donating one electron to the conduction band of semiconductor क्या कर रहे हैं वो कंडक्शन बैंड को एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। जबकि जो doping materials can be referred as impurity as they can change the structure of semiconductor crystal which are pure. अब हम इसको इम्प्योरिटी क्यों कहते हैं? क्योंकि जो सेमीकंडक्टर का एक्चुअल स्ट्रक्चर होता है ना तो ये बाहरी इम्प्योरिटी मिलाने से उसका स्ट्रक्चर भी चेंज हो जाएगा, इसलिए वजह से हम उसको क्या कहते हैं? इम्प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं। और जो प्रोसेस होती है डोपिंग, जैसे आपने बहुत बार सुना होगा कि ये खिलाड़ी डोपिंग में फंस गया, वो खिलाड़ी डोपिंग में फंस गया, तो यही चीज़ होती है कि तुम कुछ बाहरी कुछ एक्सटर्नल चीज़ें ले रहे हो जो तुम्हारे लिए सही नहीं, एक्सटर्नल चीज़ें ले रहे हो ताकि तुम्हारी बॉडी ज़्यादा वर्क करे, यानी कि ज़्यादा कंडक्ट करे, उसी वही चीज़ होती है डोपिंग। यानी कि प्योर सेमीकंडक्टर में जब हम इम्प्योरिटी मिला दें तब हमारा इम्प्योर सेमीकंडक्टर बनता है और उस प्रोसेस को हम डोपिंग कहते हैं। अब आते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर और पी टाइप सेमीकंडक्टर। अब एन और पी टाइप क्या होते हैं? एन का मतलब होता है नेगेटिव टाइप सेमीकंडक्टर और पी मतलब पॉजिटिव वाले जो होते हैं। अब इनको पढ़ लेते हैं, ठीक है। If a little amount of pentavalent impurity has been added to a pure semiconductor crystal while the crystal growth, यानी कि जब क्रिस्टल ग्रोथ हो रही होगी तब हम पेंटावेलेंट इंप्योरिटी को मिलाएँगे, यानी कि जिसमें पाँच डोनर एटम होते हैं उसमें मिलाएँगे, जब produced crystal can be referred as N type extrinsic semiconductor. अब हम उस स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे? एन टाइप EXTRINSIC सेमीकंडक्टर कहेंगे, ठीक है। अब अभी हमने पढ़ा था कि पेंटावेलेंट और ट्राइवेलेंट टाइप के इसमें क्या बनते हैं? डोनर एटम होते हैं जो पेंटावेलेंट देते हैं, जिसमें एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है, तो वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऐसे घूम रहा होता है, ठीक है। एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा होता है तो वो वहीं पर जाके फिट हो जाता है। ऐसे इलेक्ट्रॉन जो पेंटावेलेंट है उन्हें हम एन टाइप कहते हैं, जो ट्राइवेलेंट है, ठीक है, ट्राइवेलेंट उनको हम क्या कहते हैं? पी टाइप। उसके बारे में भी हम अभी पढ़ेंगे, ठीक है। अब एन टाइप के बारे में पढ़ लेते हैं। The electron will be the majority carrier while positive holes are minority carrier. अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो ज़्यादा है, देखो ये सारे होल्स अपनी जगह फिक्स हैं, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन अपनी जगह से बाहर घूम रहा है, यानी कि सीधी सी बात है जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो मेजोरिटी कैरियर होंगे और जो पॉजिटिव होल्स होंगे वो माइनॉरिटी कैरियर होंगे एन टाइप सेमीकंडक्टर में। Even though N type semiconductor is having excess of electron but it will be electrically neutral. ये कहने की एन टाइप सेमीकंडक्टर में भले ही क्या हो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो फिर भी वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। कह रही हैं this will be because of the fact that electrons are produced by the addition of neutral pentavalent impurity added to the semiconductor. ये कह रहे हैं कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते हैं addition of neutral pentavalent impurity, जब हम इंप्योरिटी एटम्स को सेमीकंडक्टर मिलाते हैं तब इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होते हैं, उसकी वजह से ऐसा होता है। That is there will be no addition of either positive और नेगेटिव चार्ज, यानी कि एडिशन कुछ भी नहीं होगा पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज का उसमें, क्योंकि देखो एक नेगेटिव चार्ज है तो एक पॉजिटिव चार्ज, ऐसे करके न्यूट्रल होते जाएँगे। तो वो कह रहे हैं कि ये इसलिए होता है क्योंकि हम उसमें ऐड करते हैं और उसकी वजह से उसमें कोई भी क्या होगा, ना पॉजिटिव चार्ज होगा और ना ही नेगेटिव चार्ज होगा एडिशन से।
अब आता है P type semi extrinsic semiconductor. If a little amount of trivalent, अब देखो पी टाइप में ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी को मिलाया जाता है, तब हम उसको क्या कहते हैं, पी टाइप EXTRINSIC SEMICONDUCTOR कहते हैं। इसमें देखो, इसमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा होल होता है, ठीक है, एक एक्स्ट्रा होल, क्योंकि उसमें क्या होता है, तीन ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब जो पी टाइप इस सेमीकंडक्टर होते हैं तो सिलिकॉन वाले होते हैं जिनका 14 एटम होते हैं, ठीक है। तो अब चार चाहिए तो तीन तो उनको ट्राइवेलेंट वाला दे देता है, तो बचता एक है, तो एक होल बन जाता है, ठीक है। The majority carrier are positive holes. अब पी है तो पी मतलब पॉजिटिव होल्स, तो पॉजिटिव होल्स ही इसमें क्या होंगे, मेजोरिटी कैरियर होंगे, लेकिन जो माइनॉरिटी कैरियर होंगे आर इलेक्ट्रॉन होंगे इसमें, ठीक है, माइनॉरिटी कैरियर इलेक्ट्रॉन होंगे इसमें, जबकि एन टाइप में माइनॉरिटी कैरियर होते हैं पॉजिटिव होल्स, उल्टा होता है एक दूसरे का। This P-type semiconductor will be remaining electrically neutral as the number of mobile holes under all conditions remain equivalent. अब ये कह रहे हैं जो P type semiconductor होगा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तब तक ही होगा, तब तक ही होगा जब तक जो नंबर ऑफ मोबाइल होल्स है इस कंडीशन के अंदर इक्विवेलेंट रहेंगे नंबर ऑफ एक्सेप्टर, यानी कि जितने नंबर ऑफ होल्स हैं उतने ही नंबर रहे जितने नंबर ऑफ एक्सेप्टर हैं, जितने उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, तब तक क्या रहेगा, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहेगा, कहना चाह रहे हो। अब आता है PN junction. अब PN junction diode क्या होता है, जंक्शन वो होता है जहां पर जुड़ते हैं, जहां पर एक ऐसा पॉइंट है जहां पर लोग जुड़ते हैं, वो होता है जंक्शन, ठीक है। If a P type material है joined to N type intimately a PN junction will be created. यानी पी टाइप सेमीकंडक्टर को जब आप एन टाइप सेमीकंडक्टर से मिला देते हो तब आपका PN junction बनता है। Joining the two pieces of PN junction will not be formed due to the surface films and other irregularities create major discontinuity in the crystal structure. अब कह रहे हैं कि जो पी और एन जंक्शन के सिर्फ दो टुकड़े ही मिला के ये फॉर्म नहीं बन जाता, क्योंकि उनके बहुत सारी इरेगुलरिटीज होती हैं, बहुत सारी सरफेस फिल्म्स होती हैं, जिसकी वजह से वो एग्जैक्ट सिर्फ दो को मिलाने से ही नहीं बनता। Hence a PN junction will be created from a piece of semiconductor say germanium. एक हम किसी भी पीस ऑफ सेमीकंडक्टर से बनाते हैं, जैसे जर्मेनियम मान लो, by diffusing P material to one half side and N material to other half side, ठीक है। पी मटेरियल को एक आधे साइड में रख दिया और एन एन टाइप मटेरियल को एक आधे साइड में रख दिया। If P type has kept in contact with N type so to produce one piece, the assembly so required will be defined as PN junction. अब हम क्या कहें, जो पी टाइप क्रिस्टल है उसको एन टाइप क्रिस्टल के कॉन्टेक्ट में रखा जाए ताकि हम उन्हें एक वन पीस में प्रोड्यूस कर सकें, तब हम जो हमारा रिक्वायर्ड जो नया प्रोडक्ट बनेगा उसे हम कहेंगे PN junction diode. अब देखो ये पी है जिसमें पॉजिटिव चार्ज होते हैं, एन जो होता है, एन जो होता है अभी हमने पढ़ा था ट्राइवेलेंट, यानी कि जिसमें एन होता है जिसमें पेंटावेलेंट होता है, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है, ठीक है। और पी होता है पॉजिटिव जिसमें एक इलेक्ट्रॉन कम होता है, यानी कि होल से ज्यादा होते हैं, तो होल डिफ्यूजन यहाँ से होल से इधर को जाएंगे, बीच में जो डिफ्लेक्शन लेयर है और होल ड्रिफ्ट ऐसे होगा, तो फिर इसकी प्रोसेस भी अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है।
अब जब अब जब PN junction की बात आती है ना, उसमें दो चीज होती है, फॉरवर्ड बाइस और रिवर्स बाइस, ठीक है। एक जो करंट है जिसमें फॉरवर्ड में फ्लो कर रही होगी और एक जो रिवर्स में फ्लो कर रही होगी। अब वो क्या है और क्यों होता है ऐसा? The junction diode can be defined as forward bias, यानी कि जो ये है फॉरवर्ड बाइस इसलिए डिनोट करते हैं if external DC source has been connected to the diode with P section connected to positive pole and N section connected to negative pole. यानी कि देखो ये नीचे वाली बैटरी है आपकी, बैटरी में जो लंबा वाला डंडा होता है वो आपका पॉजिटिव साइड और जो छोटा वाला डंडा होता है वो नेगेटिव साइड होता है। जब PN junction यानी कि PN junction में पी साइड वाले को आप पॉजिटिव साइड से मिलाओगे और एन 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 साइड वाले को नेगेटिव टर्मिनल से मिलाओगे, तब आप कहोगे कि आपका जो पूरा सर्किट है वो फॉरवर्ड बाइस में है, ठीक है। और रिवर्स बायस में भी सेम है, जैसे हमने उसमें देखा था कि पी साइड, जब आप पी साइड को पॉजिटिव के साथ मिलाओगे और एन साइड को नेगेटिव के साथ मिलाओगे तब आपका क्या होगा, फॉरवर्ड बायस। वैसे ही रिवर्स बायस में होता है, जब आप पी साइड को नेगेटिव के साथ मिला दो और एन साइड को आप पॉजिटिव के साथ मिला दो तब आपका जो बनेगा टेबल बनेगी, आप कहोगे कि जो आपका सर्किट है वो रिवर्स बायस कंडीशन में है, ठीक है। वही चीज यहाँ पर भी लिखी है, the diode can be defined as reverse bias if an external DC battery has been connected to junction, यानी कि उसमें एक बैटरी कनेक्टेड है जिसका पी सेक्शन नेगेटिव के साथ और एन सेक्शन पॉजिटिव के साथ जुड़ा हुआ है। फिर आता है अगला note, PN junction can be defined as a device which will be offering low resistance when forward bias and act as an insulator if reverse bias, ठीक है। PN junction एक ऐसा जंक्शन है, कह रहे हैं एक ऐसा डिवाइस है जो लो रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा जब फॉरवर्ड बाइस में होगा। लो रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने का मतलब उसमें हाई कंडक्टिविटी होगी और एक्ट एज एन इंसुलेटर, और इंसुलेटर एक्ट करेगा जब वो क्या होगा, रिवर्स बाइस। फिर जब इंसुलेटर की एक्ट करेगा तो हम उसमें बाइसिंग करनी पड़ती है, डोपिंग करनी पड़ती है, ठीक है कुछ। तो वही चीज़ है, जब रिवर्स बाइस में होगा तो करंट ही फ्लो नहीं होगी, जिसकी वजह से क्या होता है वो इंसुलेटर की तरह एक्ट करता है। और आप देख सकते हो PN junction का जो normal diode, normal symbolic diagram जो होता है वो इस तरीके का बनता है, ठीक है। पी होता है ट्रायंगल का और ट्रायंगल के सर पे एन लगा होता है, एन प्लेट लगी होती है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, शेयर करें जरूर से जरूर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। और तब तक के लिए कोरोना चले नहीं जाता, तब तक के लिए दो गज की दूरी, मास्क है जरूरी। अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।